नमस्कार, आप देख रहे हैं फोर पी एम Bollywood और मैं हूं आपके साथ अनन्या मिश्रा। bollywood एक्ट्रेस सोनाक्षी सिन्हा ने इस साल जून के महीने में जहीर इकबाल से शादी की थी। दूसरे धर्म में शादी करने के बाद एक्ट्रेस को काफी ज्यादा ट्रोल किया गया। ऐसा माना जा रहा था कि कपल की शादी से सिन्हा परिवार नाखुश है। सोनाक्षी सिन्हा और जहीर इकबाल की शादी से पहले शत्रुघ्न सिन्हा ने एक बयान देकर नाराजगी अपनी जाहिर की थी। एक्टर ने कहा था कि आजकल के बच्चे इजाजत नहीं लेते बल्कि इन्फॉर्म करते हैं। बस इसके बाद क्या था, सोशल मीडिया पर बवाल मच गया। सोनाक्षी और जहीर को लेकर उस बवाल को और ज्यादा पंख मिल गया और अफवाहों पर अफवाह फैलने लगे। हालांकि शत्रुघ्न सिन्हा ने बाद में खुशी जाहिर कर बेटी और दामाद को आशीर्वाद दिया और शादी पर मौजूद भी रहे। अब शत्रुघ्न सिन्हा ने एक बार फिर शादी वाले मुद्दे पर बात की है। दरअसल आपको बता दें कि एक इंटरव्यू में शत्रुघ्न सिन्हा ने कहा है कि यह शादी का मामला है। दूसरी बात, अगर बच्चों की शादी हुई है तो यह गैरकानूनी और असंवैधानिक नहीं है। उन्होंने इसे अपनी इच्छाओं और हमारे आशीर्वाद से किया है, इसीलिए मैं इसकी सराहना करता हूं। अगर मैं अपनी बेटी को सपोर्ट नहीं करूंगा तो उसके साथ आखिर कौन खड़ा रहेगा। शत्रुघ्न सिन्हा ने आगे सोनाक्षी और जहीर की शादी को लेकर खुशी जताई। उन्होंने कहा कि मैं और मेरी पत्नी पूनम उनकी शादी का जश्न मनाने के लिए शामिल हुए थे। माता पिता हमेशा अपने बच्चों की खुशी के लिए खड़े रहते हैं और मैं भी था, और मुझे लगता है कि हमारे बच्चे खुश हैं, इसलिए मैं भी उन दोनों के लिए काफी खुश हूँ। शत्रुघ्न सिन्हा का ये बयान इस वक्त काफी ज्यादा चर्चा में बना हुआ है। बहरहाल वहीं आपको हम इसी के साथ बताते चले सोनाक्षी और जहीर इकबाल की लव स्टोरी के बारे में। दरअसल आपको बता दें कि इनकी लव स्टोरी की शुरुआत कैसे हुई, इनके रिश्ते की शुरुआत कैसे हुई, तो आइए जानते हैं। Bollywood अभिनेत्री सोनाक्षी सिन्हा अपने बॉयफ्रेंड जहीर इकबाल के साथ तेईस जून साल दो हज़ार चौबीस को शादी के बंधन में तो बंध ही गई हैं। वहीं दोनों की शादी उनके चाहने वाले फैंस को बेसब्री से इंतजार था। फैंस शादी से जुड़े हर एक अपडेट जानना चाहते थे कि कैसे सोनाक्षी सिन्हा और जहीर इकबाल शादी कर रहे हैं। अब बात करते हैं जहीर और सोनाक्षी के रिलेशनशिप के बारे में। सोनाक्षी और जहीर दोनों ने सात वर्षों तक एक दूसरे को डेट किया है। सोनाक्षी सिन्हा और जहीर इकबाल की पहली मुलाकात सलमान खान की पार्टी में हुई थी। इसके बाद दोनों की दोस्ती हो गई थी। अब अच्छे दोस्त बनने के बाद सोनाक्षी और जहीर जल्दी ही एक दूसरे पर अपना दिल भी दे बैठे। दोनों के बीच की केमिस्ट्री और प्यार उनके चेहरे पर साफ झलकता था। दोनों ने कभी भी अपने रिश्ते को लेकर खुलकर हालांकि बात नहीं किया, मगर बीटी उनकी पार्टियों में अक्सर उन्हें साथ में स्पॉट किए जाते हुए देखा जा रहा था।
सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी दोनों को कई बार एक दूसरे पर प्यार लुटाते हुए देखा गया था। इसके बाद फैंस ने दोनों के रिलेशनशिप के बारे में अंदाजा लगा लिया था। वहीं सोनाक्षी की बात कही जाए तो सोनाक्षी सिन्हा प्यार से जहीर को उनका पर्सनल साइको कहकर बुलाती हैं, जो दोनों के रिश्ते की गहराई को दिखाता है कि दोनों के रिश्ते में कितनी मोहब्बत है। दोनों की साथ में जो तस्वीरें सोशल मीडिया पर viral होती हैं उसे फैंस भी काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं। जहीर इकबाल और सोनाक्षी सिन्हा ने पिछले साल दो हज़ार तेईस में सलमान खान की बहन अर्पिता खान और आयुष शर्मा की ईद पार्टी में पहली बार कपल की तरह साथ में एंट्री किए थे। इसके बाद से इनके अफेयर्स की खबरों पर मुहर लग गई और वहीं फाइनली अब साल दो हज़ार चौबीस के तेईस जून को दोनों कपल एक दूसरे के हो गए हैं और दोनों कपल साथ में काफी ज्यादा खुश भी दिखाई देते हैं। इस खबर में बस इतना ही। आपको इस खबर में क्या लगा क्या नहीं लगा कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट करिएगा और अपनी प्रतिक्रिया साझा करिएगा। फोर पी एम Bollywood में बस इतना ही। देखते रहिए फोर पी एम Bollywood.